हेलो मोडर्ण केट्स बारी गुड मोर्निंग इस्टुडेंट्स टेक आउट यूर इंग्लिस कॉपी सभी बच्चे इंग्लिस की कॉपी ओपन कर लेंगे सो लेट स्टार्ट बेटा आज हम लोग इंग्लिस में क्या करेंगे कॉच्चन आंसर करेंगे आंसर दिस कॉच्चन ओके सभी बच्चे डेट आज की चैप्टर चैप्टर का नेम मेंशन कर लें कॉपी पर कॉच्चन नमबर वन बेटा राइट करिये नेम दा थ्री फिलिंग्स देट पोएट टाक्स अबाओट इन डिस पोएम फर्स्ट कोशन में क्या कह रहा है बेटा उन तीन भावनाओं का नाम बताए जो कवी इस कपता में बात करता है तो वो कौन-कौन सी तीन भावनाओं है बेटा दा थ्री फिलिंग्स डेट दा पोयेट टाक से बाउट आर हैपी, सैड एंग्री मेंस वो कौन सी कवी ने जिन तीन भावनाओं के बारे में बात की है वे खुस हैं, उदास हैं और एक दुख की बात है हैपी मेंस के ओतर बेटा, खुस, सैड मेंस उदास and एंग्री मेंस दुख की बात कोशन नमबर टू बेटा क्या है, how does the poet want to sow her एंग्र मेंस कवी अपने क्रोध को कैसी दिखाना चाहता है आंसर क्या होगा बेटा, वह क्या करना चाहता है, मतलवी चहरा मेंस बनाता है कभी अपने दुख का कारण हर एक को कैसी बताता है कोशन नमबर टू में ये कह रहा है, कभी अपने दुख का कारण हर एक को कैसी बताता है आंसर क्या होगा बेटा, the poet tells people that she is sad by using words to say so मेंस कभी लोगों को बताता है कि वह कैसे, कि वह ऐसा कहने के लिए सब दुख का उप्योग करके दुखी है कोशन नमबर फोर में क्या है, what does the poet want to do when she is happy? क्या कहता है, जब वह खुस होता है, तो कभी क्या करना चाहता है आंसर क्या होगा, when the poet is happy, she wants to run, go wild and act crazy all day long till the day is done मेंस जब वह कभी खुस होता है, तो वह क्या करता है, जब कभी वह खुस होता है, तो जंगल, मेंस जंगली जाता है और पागल हो जाता है क्या क्या है, बीटा, वाट ड़स दपोएट, फिलिंग गेट टू स्ट्रॉंग, वाट ड़स दपोएट डू वेन हर फिलिंग्स गेट टू स्ट्रॉंग, मेंस, वाट ड़स दपोएट, जब कभ इपनी भावनों को मजबूत कर लेता है, तो वा क्या करता है, क्या करता है, जब कभी की भावनों को बहुत मजबूत कर लेता है, तो वा अपनी भावनों को क्या करता है, स्वस्थ, भावनों को स्वस्थ और सुरच्छी तरीके से दवाने के लिए अपने सब्दों का उप्योग करता है, समझ में आया सभी बच्चों को, फिर से एक बार बेटा देख लू, नेम दा थी फिलिंग्स देट देट पोएट टाक्स अबाउट इन दिस पोएम, करना चाहती है, और मतलबी चहरा दिखाना चाहती है, कबी अपनी दुख का कारण हर एक को कैसे बताता है, कभी लोगों को बताता है कि वा ऐसा कहने के लिए सब दो का उप्योग करके दुखी है, कोशन नमर फूर, वाट देट वाट वांट टू दू वैं सी इस हैपी, वैं देट पोएट इस हैपी, सी वांस टू रन, गो वाइल एंड, एक्ट क्रैजी, ओल, डे, ओल डे, लॉग तिल दे इस दन, जब कभी कहता है, जब कभी खुस होना चाहता है, तो सी वांस टू रन, वो कहां चला जाता है बीटा, जंगल चला जाता है, और एक्ट क्रैजी, ओल, और पागल हो जाता है पूरे दिन तक, पूरे दिन तक काम करने के लिए पागल रहता है कॉशन नमबर फाइप में बीटा क्या है अंसर क्या होगा जब कभी की भावनाय मजबूत हो जाती है तो अपनी भावना को स्वस्त और सुरच्छित तरीके से दबाने के लिए अपने सब्दों का उप्योग करता है I hope सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा तो सभी बच्चे अपनी कॉपी पर बेटा अच्छी राइटिंग मर होम अप कम्प्लेट करेंगे आज का यह होम मर के कॉशन से राइट करेंगे अपनी कॉपी पर और लर्ण भी करेंगे ओके स्टुडेंट्स थैंक यू हैब आ ग्रेट डी